अस्सी सब प्रति मिनट गति का डिक्टेशन। बच्चों में डिक्टेशन से पहले जो आउटलाइन दे रहा हूँ, इसको एक बार ज़रूर करें। इसके साथ ही बताना चाहूँगा, शॉर्ट हैंड के ऊपर बारह बुक्स लिखी है मेरे द्वारा। अगर किसी बच्चों को पुस्तक की ज़रूरत हो तो ज़रूर कांटेक्ट करें। इसके साथ ही मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि मैं नई नई आउटलाइन दे रहा हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के बीच पहुँच सके। अब आप देखें आउटलाइन किस तरीके से एडवांस बनाना है। बांग्लादेश, बा अंगल अंगल करके बांग्लादेश। आरक्षण को लेकर डाउनलोड रहा करके क्षणुक बनाएँ और यहीं से बाहर निकले थोड़ा और लेकर को बड़ा कर दें और बीच में बिंदी लगा दें। बड़े पैमाने पर ब से बड़े बड़े घेरा करें और फिर पे करें और पैमाने पर बड़ा करके पर निकालें, बड़े पैमाने पर। साबित कर दिया है कि सा ब को आधा करें, कर दिया है कि किस हद तक, ये यहाँ से किस और यहीं से नीचे घूम के हद आधा करें और त लगा दें, किस हद तक। यहाँ से किस और यहीं से हद दिखेगा आपको, किस हद तक। उथल पुथल, उथल पा को आधा करें, पुथल। आरक्षण के खिलाफ, आरक्षण के बाहर निकलें और खिलाफ का सब चिन्ह लगा दें। उग्र आंदोलन, उग्र लाइन को काट के और लाना कर दें, उग्र आंदोलन, इस तरीके से उग्र आंदोलन। स्वाधीनता सेनानी, स्वाधीनता का हमारे पास सब चिन्ह है, लाइन को बीच में और सेनानी लगा दें, स्वाधीनता सेनानी। आंदोलनकारी, आंदोलन का सब चिन्ह है, इसमें कारी लगा दें, आंदोलनकारी। मुक्ति संग्राम, मुक्ति आधा कर दें, ता निकल जाएगा, संग्राम, मुक्ति संग्राम। वहाँ की सरकार, वहाँ की सरकार डबल कर दें। बहाल कर दिया गया है, बहाल कर दिया गया है। भारतीय विदेश मंत्रालय, भारत को आधा कर दें, विदेश मंत्रालय को बड़ा करके ना हुक लगा दें। भारत सरकार, भारत को आधा करें, सरकार कर दें। आरक्षण दिया जाता है, डाउनवर्ड रह करके आरक्षण दिया जाता है। खत्म करना चाहते हैं, ख को आधा करें, म करना चाहते हैं। घटनाक्रम, घ को आधा करें, ट निकल जाएगा, ना करके क्रम कर दें। भारत के लिए, भारत को आधा करें और ल लगा दें, भारत के लिए। राजनीतिक दल, राजनीतिक दल। संवेदनशील मुद्दे, संवेद आधा कर दें, वह आधा कर दें, सील, संवेदनशील मुद्दे, माँ को घेरा कर दें। भारी पड़ सकता है, भ से भारी पड़ सकता है।
सबसे ज़्यादा, सबसे, और यहीं से द लगा दें, सबसे ज़्यादा। तो बच्चों ये इस डिक्टेशन में फ्रेजेस आ रहे हैं, इसको आप लिखें। अब मैं अस्सी शब्द प्रति मिनट गति से डिक्टेशन दे रहा हूँ। यस, भारत के पड़ोसी बांग्लादेश में आरक्षण को लेकर बड़े पैमाने पर भड़की हिंसा ने फिर साबित कर दिया है कि आरक्षण का मुद्दा समाज में किस हद तक उथल-पुथल मचा सकता है। वहाँ सरकारी नौकरियों में आरक्षण के खिलाफ उग्र आंदोलन में सौ से ज़्यादा लोगों की जान गई। विवाद की जड़ में बांग्लादेश के उन्नीस सौ इकहत्तर के मुक्ति संग्राम के <clears throat> स्वतंत्रता सेनानियों के वंशजों के लिए सरकारी नौकरियों में तीस फीसदी आरक्षण है। आंदोलनकारियों का तर्क है कि मुक्ति संग्राम के सेनानियों के परिवारों को पाँच दशक में आरक्षण का काफ़ी फ़ायदा मिल चुका है। इस <clears throat> आरक्षण को आगे जारी रखने का कोई औचित्य नहीं है। इस मुद्दे पर बांग्लादेश में पहले भी आंदोलन हो चुके हैं। वहाँ की सरकार ने 2018 में इस आरक्षण व्यवस्था को ख़त्म कर दिया था, लेकिन पिछले महीने हाई कोर्ट ने इसे फिर बहाल कर दिया है। इसके खिलाफ सरकार की अपील पर अपील पर सुप्रीम कोर्ट ने रविवार को हाई कोर्ट का फैसला पलट दिया। बांग्लादेश में हालात बिगड़ने से उन 4000 से ज़्यादा भारतीय विद्यार्थियों के भविष्य पर संकट मंडरा रहा है, जो वहाँ मेडिकल की पढ़ाई कर रहे हैं। भारतीय विदेश मंत्रालय के मुताबिक इनमें से 778 को सड़क मार्ग से भारत लाया जा चुका है। बांग्लादेश में रह रहे करीब पंद्रह हज़ार अन्य भारतीयों को दूतावास के संपर्क में रहने को कहा गया। भारत सरकार की तरह ऐसी ही तत्परता बांग्लादेश सरकार ने आंदोलन को ख़त्म करने के लिए दिखाई होती तो हालात इतने विस्फोटक नहीं होते। आंदोलन की कमान बांग्लादेश के युवाओं के हाथों में है। इनमें ज़्यादातर विद्यार्थी हैं। आरक्षण व्यवस्था से युवा वर्ग ही सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ है। वहाँ की सत्रह करोड़ की आबादी में करीब 3.2 करोड़ बेरोजगार युवा शामिल हैं। मुक्ति संग्राम सेनानियों के वंशजों को 30 फीसदी के अलावा महिलाओं और पिछड़े जिलों के लोगों को 10-10 फीसदी, जबकि धार्मिक अल्पसंख्यकों को पाँच फीसदी के साथ दिव्यांगों को एक फीसदी आरक्षण दिया जाता है। आंदोलनकारी महिलाओं और अल्पसंख्यकों के कोटे के खिलाफ नहीं हैं। वे सिर्फ मुक्ति संग्राम सेनानियों के वंशजों का कोटा खत्म कराना चाहते हैं और सरकारी नौकरियों में मेरिट को आधार बनाने पर जोर दे रहे हैं। बांग्लादेश का ताज़ा घटनाक्रम भारत के लिए भी सबक है। यहाँ भी राजनीतिक दल आरक्षण जैसे संवेदनशील मुद्दों को गरमाए रखने की कोशिशें में रहते हैं। आरक्षण की निर्धारित सीमा लांघने से बचने की ज़रूरत है। इससे सामाजिक समानता का सिद्धांत आने वाली पीढ़ियों पर भारी पड़ सकता है। धन्यवाद।